जिंदगी कभी कभी आपको महान बनने का एक सुनहरा आउसर परदान करती है एक ऐसा आउसर जो बस कुछ इंच दूरी पर होता है जो कुछ कदम चल कर मिलता है और हर दुख और कटिनाई को बुला कर सिर्फ जीत की दिशा में ले जाता है जाए क्रिकेट के मैच हो या कोई कॉंप्लिटिव एक्जाम शेनिवार की रात आप सभी ने देखा होगा स्टूरिंस भारत के इन महान क्रिकेटवर ने उन अउसरों को एक-एक करकर अपने जोली में समेटना शुरू किया जब ऐसा लगना लगाता कि मैच हाज से निकल रहा है इस बॉल में सिर्फ तीस रइन सौधाफरी को चाही जीतने के लिए तब जाके बुमराज जैसे बॉलर ने अपने घातक गेनबाजी से पहला अउसर का द्वार खोल दिया एक था दिवान आर्शदीप जिसने अपने युवा कंदों पर करोडो भारतियों का बोज उटाया जो शांदार गेनबाजी की साथ दूसरा मोका प्रदान किया सूरिया था जिसने बाउंडर पर न जाने कहां से एक अभीश्वसनिय क्याच पकड़ा जिससे हार और जीत का जो सीमा थी वो सपस्ट होगी हरदिक था जिसे कुछ मेहने पहले लोगों ने मैदान में गुस्ते बुली करना स्टार्ट किया आज वो अंतिम ओर में पूरे देश की धड़कन को थामे हुए प्लासन और मिलर जैसे महान क्रिकेटरों का काल बनकर उबरा इनी के साथ विश्व का सबसे प्रिशिद दबलिबाद इसने पूरे टूनामेंट की असफलताओं को पीछे छोड़कर अंतिम संगर्ष में विराय ट्रोप धारन कर लिया और अंत में था वह महान कप्तान जो इस जंग को जीतने के बाद जमीन पर जुपकर अपने आसो को बहने दे रहा था आसो के साथ पूरा भारत इस T20 वर्ल कप प्रोफी को अपने पलकों पर उठाये हुए था जिंदगी ने इन सब को एक मोका बहाल किया था और आपको भी यह मोका मिल रहा है स्टूडेंट्स भारत में 13 साल बाद विश्व कप विजयता का किताब जीता है तो दोस्तों आपको भी एक मोका मिल रहा है एक ऐसा मोका जिसका फाइदा आपको उठाना चाहिए CSR का एक्जामी तो है जिसमें हमें जीत को हसिल करना है तो छोड़ो असफिलताओ को छोड़ो सारी नेगेटिविटी को जो इसके साथ प्रप्रेशन के लिए लगिए तैयारी करिए और दिखा दो अपना दम